प्रोड के इतना महंगा पट्रोल हो चुका है कोई साब नियुक्त हरा है है ईतना पैट्रोल के रेट दिन बादे जा रहे हैं जो भी निकमी चीज यहां पर चाहिए यह से कहा नहीं जाते हैं स्कूटी ए घर पे लगा देनी चाहिए साइकलों पे गूमना चाहिए सब्सक्राइब कर रहें। लोग बनाव गाडियां रखी हैं वो लोग जो है अब पैट्रोल डीजल दलवाने के काबिल भी नहीं रहे हैं अपनी गाडियों में तस्बिर इस वकत की फिलाल के लिए जम्मू की है और यहां पे तमाम लोगों से बातचीत करने की कोशिश भी करेंगे कि उनका इस बढ़त सब्सक्राइए हिसों बातक है इसके इसपर काभू पार चाहिए पहल को देखना चाहिए सरकार को क्या करना तरहां ट्रॉडीययस त्सभण बढ़ेंगे कि इसे यह नहीं है की गारी गाड़ी से होगा हर चीज महेंगी होगी यह बाखी आप देखिए लगातार पेट्रोल डिजल के रेज जो हम वो आसमान को शूरे ऐसे में आपका क्या कहना है सर इसे में गरीब लोगों के लिए बहुत दिक्कत है इसमें गोर्मन को सोचना चाहिए कि आम आत्मी के से मला भी सब सोरे पे किल सके हम स्टूडेन है हम भी मिसर अभी पड़ाई कर रहें तो हमारे लिए सर बहुत दिक्कत है और सरकार को मलब सरकार को इस चीज में इस पेट्रोल के चीज में ने बाकी चीज में हर चीज में मिंगाई हुआ है जब से मलब आप आप क्या कहूंँ आप लोगडों यह स्टार्ट हुआ है तब से बहुत दिक्टें हुए है तो गोर्मेंट को सोचना चाहिए एक तरफ क्रोना वारिस जैसे हमारी से लोग परिशान है वहीं दूसरी तरफ जमुकुश्मिन में लिस्ता से लगातार पैट्रोल डीजल के रेश यहां बढ़ते जा रहे हैं उससे कही पैसी में महंगा ही बढ़ती जा रही है ऐसे आचा तो हम बहतर है कि अब गाड़ियां छोड़के पैदल चलना जाएंगे उपर से इतनी टंपरेचर है यहाल है बहतर है कि पैदल चलें जिससाब से पैट्रोल के रेट दिन बर दिन बढ़ते जा रहे हैं यह तो बिल्कुल तो निकमी सरकार है जो भी निकमी चीजसे यहां पर चाहते हैं पड़र गर्लोपाफ़ल क लुखा देगा जी इतना मेंगा पट्रोल हो चुक है कोई तोरवे में 20 नहीं सबसे कानट से लाता है पैसा अप mobile आज और पट्रोल दिन में दिन बड़ा जा रहा है क्या कर रहे है पर दाम कराला चाहिए अब बैटरी बाल स्कूटीए और पर लगा देने चाहिए साइकलों पर गूमना चाहिए सब को बैटरी बाल स्कूटी है वो दिशाल पर लेटर तरह जा रहा है महीने के बाद और 110 रुबे लीटर जल जाएगा ऐसे तो मुखें मर जाएंगे सारे अच्छे जिसके सपने दिखाएगे तो और महंगाई को कम करने का वादा किया गया था क्या लगता है कि वो दावा के बाद खोखला है यह दावा वो उससे जादा क्या जिन जिनके बाद पैसा खुला उनके लिए ठीगा गरी बंदा क्या करें अब आटों में भी जाना हो आटों में भी इतने किराये होगे हुए अब जिस जो नॉर्मल बंदा देहाडी लगाने वाला वो वचारा क्या करेगा सब जीए भी इतनी महंगाई का इतना टाइम है बीजे भी सरकार कहारे सब कुछ अच्छा करेगी अच्छा तो कुछ हो नहीं रहे हैं इसके आपका क्या कहना है इन्हों ने तो घर का बजट बिगार दिया है और बगैर तेल के तो गाड़िया चलनी सकती है इसी लिए रेट तो कम होना ही चाहिए ताकि हर किसी का घर चल सके गाड़िया चल सके हम एक तरफ लोग करोना वाइरिस जैसी हमारी से परेशान है ऐसे में दूसरी तरफ रेट जो हैं वो पैट्रोल डीजल जहितने ट्रच लिए बिगार के रखा हुगा ना जाएंगी तो पट्रोल के कीमत की कीमत जाएगा ही यह। लिख लो जब भी जोर्मेर का इसका पत्र होगा इसी पर्ट्रोल डीजल की वज़से होगा दो दो टेक्स है कि स्टेड का अलग सेट्र आलग आदा पचास पर एड़ है और पचास पर टेक्स बन रहा है तुम्हें पैसा खर्च करो क्या कहना चाहते हैं कि जिस तरह से एक तर जैसे तो कामजाब है एक बहना मिल गया इनको हम इतना पैसा खर्च कर रहे हैं यह कर रहे हैं बाकी काम खत्म है जो गरीव आज मैटा डोर गाड़ी नहीं चल रही है गरीव से गरीव बंदा अपने इंकम से खर्च करके कोई पराना स्कूटर ले रहा को नेया ले रहा को क सब्सक्राइब आगे जाने में तो दो तीन सब्सक्राइब खत्म हो गया वह क्या हमा बच्च कर ख़लाएगा खुद क्या खाए इससे वैसे दो हमारे गवर्मन टेक है बट जो डेली इंक्रीज कर रही है उसे आम जंता को प्रवल्म हो रही है साथ में क्रोना काल चल रहा ह लॉक्डून लगा हुआ ना ही हमरे पास काम का जा ना कुछ तो हम पैसा पैसा आएगा तो भी पेटरोल डलवाएंगे सरकास से यही निवेदन है कि गरीब और जंता के बारे में सोचें ज्यादा उनका दियान रखें जैसे पैटरोल के दाम उपर जा रहे हैं पैटरोल के तमाम जो चीजों में महगाई देखने को मिल रही है उसको लेकर लेकिन लोगों में जो है इसको लेकर मोजी सरकार से नराजगी जो हो देखने को मिल रही है और हर कोई जो हमोजी सरकार से नराज है और हर किसी का यही कहना है कि मोजी सरकार महगाई पर काबू पाने में ना हो चुका है ऐसे में लोगों ने यही गुजारिश किये हैं मरकजी सरकार और मोदी जी से के जल्द से जल्द जमु कश्मीर में बढ़ते पैट्रोल डीजल के रेट्स पर जो हो काबू पाए जाए ताकि हर शक्स को जो हो इस महंगाई से राहत मिल सके काम्रेपरसन निकलेश प्रोड़ा के साथ नरिंदर सिंग खापूर्ट प्रफेक्ट टाइम लाइन जमूँ